Good morning, बच्चो, आज हम 1.7 बनाएंगे, इसमें है addition by counting, पहले हम, पहला question पढ़े, count and add, one has been done for you, इसमें हमें पहले add count करके, यहां लिखना है, उसके बाद दोनों को add करना है, उसके बाद दोनों को add करके, जितने आता है, यहां लिखना है, ठीक है, तो हम count करें, one, two, two, me, यहां लिखंगे और उसके बाद दोनों को add करेंगे, दोनों को add means, जूर, जूर यहां देख रहे हैं, आप, ऐड का चेंगे, यहां हम add करेंगे, डोनों को जूरर के बाद मेसे बाद, इतना होता है, one, two, three, four, five, six, seven, seven होता है, यहां हम equal देंगे, equal seven लिखेंगे ठीक है, यह seven वान टू त्री फॉर फाइफ six seven ठीक है उसी तरह दूसरा कोश्चन बनाएंगे हम यह one two two लिखेंगे यह one two three four लिखेंगे उसे बाद दोनों को add करेंगे दोनों को जोरेंगे तो one two three four five six six है तो 6 यहां हो गया तो यहां equal हम 6 लिखेंगे ठीक है उसी तरह इस question को हम बनाएंगे उसके बाद दूसरा question है यहां पर count and add यहां count करके इसको add करना है तो यहां है 1 2 3 3 यहां 3 लिखना है यहां 1 2 2 यहां 2 लिखना है उसके बाद add करना है यहां कि जोड़ना है दोनों को जोरेंगे तो equal इतना दोनों को जोनने के बाद कितना होता है दोनों को जोनने के बाद 1, 2, 3, 4, 5 5 होता है था हम 5 लिखेंगे इस question को भी हम ऐसे बनाएंगे उसके बाद यहाँ है तिसरा question है count and add one has been done for you इसे भी वैसे ही बनाना है count करके यहाँ लिखना है उसके बाद add करके inbox में लिखना है count करें one, two, two है तर two लिखना है one, two, three, four, five है तर five लिखना है उसके बाद दोनों को add करना है दोनों को जोरना है दोनों को जोरेंगे तो हम equal seven आता है तो हम seven लिखेंगे फिस दूसरा question है one, two, two है तर two लिखेंगे 1, 2, 3 है तो 3 लिखेंगे दोनों को add करेंगे दोनों को add करने के बाद आता है 1, 2, 3, 4, 5 5 आता है तो equal हम यहाँ 5 लिखेंगे ठीक है उसी तरह इन question को बनाना है आप इने ध्यान से बनाईए